नमस्कार दोस्तों मैं हूँ देव और आप सबका स्वागत करता हूं और आज हम बात करेंगे कि आप अपने पीजन्स को हेल्दी और फिट कैसे रख सकते हैं तो विडियो आगे बढ़ाने से पहले मैं इनको नीचे गुलाने के कोशिश करता हूं यह चत पे बैठे हुए तो मैं आपको बताओं कि अगर इनके पंखों की एक्सराइज नहीं कराओं तो यह मतलब आलची हो जाते हैं कोई काम धंदा नहीं करेंगे खाएंगे और सिर्फ अपने दर्वे में चले जाएंगे दर्बा मतलब जहां पे रहते हैं उस जगों को दर्बा का जाता है मतलब मैं आपको आगे दिखाऊंगा भी बात पर आते हैं कि इनको मिक्स फीट क्या देना चाहिए ठीक है तो मिक्स फीट के पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा उससे पहले मैं आपको इनका दर्बा दिखा देता हूं दर्बा मतलब छुटा सा जो हमने इनका घर टाइप आप जैसे कि आप देख सकते हैं हमने ऐसी जवाँ पर रखा है जहां पर बिल्ली या भी नहीं सकती है और बिल्ली इनको चोट पहुचा नहीं सकती अब बात करेंगे यहां पर कि कितनी बार इनको उड़ाना चाहिए तो काई इनको सुबह और शाम अगर आपके वास टाइ इनको सर्फ खिलाते रहेंगे और यह बैठे रहेंगे अपने केजिस में और उड़ेंगे नहीं तो यह मोटे हो जाते हैं ठीक है फिर यह आलसी हो जाते हैं यह उड़ने का नाम में लेते हैं और अब बात करते हैं मिक्स फीड की तो गाइस मिक्स फीड में हम आपको भी मोट सूब के यह जब के विडियो बना दोँगा मिक्स फीड में आप इंको दे सकते हैं बाज्रा और बुत्टा दे सकते हैं अप वुट्टा मतलब कॉण ठीक है और मसूर्थ डी सकते हैं मसूर दाल जिसको बोलते हैं जववार सकते हैं काला चना दे शकते हैं और आय चाहे तो यह पॉल चाह झाल शुब सुबिता इसे जो जो भी ऐसे सकते हैं लाकर आज के लिए इस नहीं मुझे बताना था कि आप अगर इनको अच्छी डाइट देंगे और फैटी डाइट नहीं देंगे मतलब जिसमें फैट जादा कंटेन करता हूँ वो डाइट अगर आप ना दे और इनको अगर सही तरीके से फ्लाइट दे मतलब इनको उड़ाएं सुबह और शाम को डेली बेसिस पे तो यह ज़रूर सक्सेस्फुल होंगे यह मोटे नहीं होंगे और यह आल सी भी नहीं होंगे और इनका लाइट स्पैन भी अच्छा बना रहेगा तो अगर आप को यह वीडियो पसंद आईए तो इस वीडियो को आल बाट बट्च थैंक यू